नमस्कार, स्वागत है आपका प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजी पर। मैं यश राज तिवारी आज आप सभी के समक्ष उपस्थित हुआ हूं नवंबर 2024 के मासिक राशिफल को लेकर। इस राशिफल के कार्यक्रम में हम चर्चा करने जा रहे हैं कि नवंबर 2024 का मंथ आपके लिए क्या फल को लेकर के आ रहा है। साथ ही साथ हम ये जानेंगे कि इस मंथ में आपको क्या उपाय करने चाहिए जिन उपायों को करके आप अपने इस मंथ को और श्रेष्ठ बना सकें। इस राशिफल के कार्यक्रम में हम चर्चा करेंगे कि आपका स्वास्थ्य इस मंथ में कैसा रहने वाला है, आपकी ओवरऑल फाइनेंशियल कंडीशन इस मंथ में कैसे रहने वाली है, आपके करियर वाइज ग्रोथ इस मंथ में क्या होने वाली है, नौकरी पेशा यदि आप हैं, व्यवसाय यदि आप करते हैं तो उस इस मंथ में इनमें क्या परिवर्तन आने वाला है। साथ ही साथ आपके लव लाइफ के विषय में हम चर्चा करेंगे, आपके मैरिड लाइफ के विषय में हम चर्चा करेंगे और भी जीवन के कुछ पहलू जो कि आपकी गोचर कुंडली की ग्रह स्थिति प्रदर्शित करेगी उस विषय पर भी हम चर्चा करने जा रहे हैं। इस राशिफल के कार्यक्रम को आप अपनी जन्म राशि या चंद्र राशि के आधार पर ही देखिए। आपकी जन्म कुंडली में चंद्रमा जिस राशि में बैठे हैं वही आपकी चंद्र राशि है। यदि आप अपनी चंद्र राशि के विषय में नहीं जानते हैं तो फिर आप अपनी नाम राशि के आधार पर भी इस राशिफल के कार्यक्रम को देख सकते हैं। अब सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि इस मंथ में किन ग्रहों का गोचर परिवर्तन होने वाला है। सूर्य 16 नवंबर 2024 के दिन तुला राशि को छोड़कर के वृश्चिक राशि में प्रवेश करेंगे। साथ ही साथ शुक्र वृश्चिक राशि को छोड़कर के 7 नवंबर 2024 के दिन धनु राशि में प्रवेश करने जा रहे हैं। तो इन्हीं ग्रहों की स्थिति के आधार पर बाकी ग्रहों की स्थिति आपको वर्तमान समय में स्क्रीन पर देखने में मिल जाएगी। इन्हीं ग्रहों की स्थिति के आधार पर आज का राशिफल का कार्यक्रम होने वाला है। यदि आप इस कार्यक्रम को देखते हैं और इस कार्यक्रम के माध्यम से आपका कुछ भी लाभ होता है तो आप इस वीडियो को लाइक करें, साथ ही साथ इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि इन फ्यूचर जो भी कंटेंट मेरे द्वारा इस चैनल पर अपलोड किया जाता है उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। यदि इस कार्यक्रम के माध्यम से आपका कुछ भी लाभ होता है तो आप इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ में शेयर करें ताकि और भी लोगों का लाभ और उसका माध्यम आप सभी दर्शक बने। आइए अब हम चर्चा प्रारंभ करते हैं राशियों के क्रम में नवी राशि अर्थात धनु राशि के जातकों के लिए नवंबर 2024 का यह मंथ क्या लेकर के आ रहा है। धनु राशि के जातकों के लिए यदि देखा जाए तो राशिपति गुरु का गोचर सिक्स्थ हाउस में वक्री अवस्था में चल रहा है और आपके गुरु पर केतु, बुध और शुक्र की दृष्टि इस मंथ में होने वाली है। साथ ही साथ आपके पंचम भाव के स्वामी मंगल अष्टम स्थान में नीच राशि में संचरण कर रहे हैं। धनु राशि के जातकों के लिए इस मंथ में सबसे ज्यादा जो उनको फोकस करना है या जिस जगह पर उनको ध्यान देना है वो है उनकी हेल्थ। सिक्स्थ हाउस पर गुरु का गोचर होगा। षष्ठस्थ गुरु होने के चलते पेट से संबंधित परेशानियां हो सकती हैं। बारहवें भाव में शुक्र बैठे हुए शनि और राहु की दृष्टि से दृष्ट, जो कि येन केन प्रकारेण व्यक्ति को उसके सुखों को भोग करने के लिए प्रेरित करते हैं। अब बारहवें भाव में शुक्र बैठे हुए हैं और ये शुक्र आपको बाहर का खाना, लजीज व्यंजन जो होते हैं उनका शौकीन बनाएंगे। बाहर का खाना खाने की इच्छा आपकी बहुत ज़्यादा होगी, जिसके चलते पेट से संबंधित परेशानियां आपको हो सकती हैं। बारहवें भाव में बुध की उपस्थिति है, वो शत्रु राशि में है और ये बुध और शुक्र की युति जिस राशि में है उस भाव के स्वामी मंगल बनते हैं, वो नीच के हैं और इन पर शनि और राहु दोनों की ही दृष्टि पड़ रही है। तो कहीं ना कहीं स्किन से संबंधित, दांतों से संबंधित परेशानियां भी आपको देखने में मिल सकती हैं। बाहर का खाना, बाहर के भोजन से आपको इस मंथ में बचना चाहिए, नहीं तो पेट से संबंधित किसी तरह का बड़ा रोग आपको इस मंथ में हो सकता है। पंचम भाव के स्वामी मंगल हैं जो कि द्वादशेश हैं, वो भी अष्टम भाव में संचरण कर रहे हैं। मंगल के अष्टम भाव में जाने के चलते कुछ हद तक परेशानियां आपको देखने में मिलेंगी, जैसे मन अशांत होगा, चित्त की अशांति, बेचैनी आपको महसूस हो सकती है। बट पंचम भाव के स्वामी मंगल अष्टम भाव में नीच राशि में बैठे हैं, तो जो स्टूडेंट्स रिसर्च की फील्ड से बिलोंग करते हैं या वो लोग जो कि किसी तरह की इन्वेस्टिगेटिव जॉब में हैं, उनके लिए मंथ काफ़ी अच्छा होने वाला है। मंगल की उपस्थिति अष्टम भाव में स्वास्थ्य से संबंधित परेशानियां तो देगी, चोट चपेट की घटना घटित हो सकती है। तृतीय भाव में जो शनि बैठे हैं उन पर भी मंगल की दृष्टि पड़ रही है, जो कि कहीं ना कहीं कंधों में चोट लगने को प्रदर्शित करती है, किसी तरह के कंधों से संबंधित ऑपरेशन को भी प्रदर्शित करती है। तो वाहन इत्यादि यदि आप चलाते हैं तो आपको सावधानी के साथ में वाहन को चलाना चाहिए। अष्टम भावस्थ मंगल की जो चौथी दृष्टि होगी वो लाभ भाव पर होगी और सातवीं दृष्टि धन भाव पर होगी। यहाँ पर कुछ पॉजिटिविटीज निकल करके आती हैं। यदि आप शेयर मार्केट इत्यादि में निवेश करते हैं तो आपको अकस्मात रूप से बड़े धन का लाभ इस मंथ में देखने में मिल सकता है। अष्टम भावस्थ मंगल की दृष्टि लाभ और धन दोनों ही भावों पर होने के चलते आपको कमीशन से संबंधित धन का आगमन इस मंथ में देखने में मिल सकता है। हो सकता है कि किन्हीं दो लोगों का आप काम कराएं, उसके बीच में जो कमीशन बचता है वो आपका हो। बड़े कमीशन के मिलने की संभावनाएं धनु राशि के जातकों के लिए इस मंथ में बनती हैं। गोल्ड खरीदना चाह रहे थे तो गोल्ड को खरीद करके संचित इस मंथ में आप कर सकते हैं, या आपके द्वारा ऑलरेडी जो स्वर्ण संचित है उसका एक सही श्रेष्ठ मूल्यांकन या उस स्वर्ण का आपको इस मंथ में उपयोग करना पड़ सकता है, या उसका लाभ, उससे आपको लाभ देखने में मिलेगा। संचित स्वर्ण की वजह से आपके जीवन की परेशानियों में कमी आ सकती है इस मंथ में। बाकी तो लाभ भाव में सूर्य की उपस्थिति है जो कि भाग्य भाव में बैठकर के नीच राशि में संचरण कर रहे हैं और ये सिक्सटीन ऑफ नवंबर तक रहेंगे, तो धन आगमन के सोर्सेज को भी बना करके आपके लिए रखे हुए हैं। लाभ भाव में सूर्य कहीं ना कहीं आपको एक से अधिक मार्गों से धन का लाभ देंगे, बट हाँ बड़े भाई बहनों के साथ में आपके संबंध इस सूर्य की वजह से खराब हो सकते हैं। संतान पक्ष को लेकर के चिंता साफ समझ में आती है, क्योंकि पंचम भाव के स्वामी मंगल अष्टम में है और शनि और सूर्य दोनों की ही दृष्टि संतान भाव पर पड़ रही है। संतान को लेकर के चिंता हो सकती है, संतान के साथ में मतभेद हो सकते हैं, संतान को लेकर के संबंधों में उतार चढ़ाव भी आपको इस मंथ में देखने में मिलने वाला है। हो सकता है संतान को लेकर के किसी तरह की चिंता आपको इस मंथ में सताए।
पंचम भाव से प्रेम का विचार किया जाता है। लव लाइफ के पॉइंट ऑफ व्यू से पंचम पति अष्टम स्थान में बैठे हैं और पंचम भाव पर दो विच्छेदात्मक ग्रहों का प्रभाव कहीं ना कहीं लव रिलेशनशिप्स में भी परेशानियों को साफ प्रदर्शित करता है। अब बारहवें भाव में शुक्र राहु की दृष्टि और शनि की दृष्टि से दृष्ट है, तो कहीं ना कहीं इस बात की पॉसिबिलिटीज़ बनती हैं कि यदि आप अपने प्रेमी को धोखा दे रहे थे, अपने जीवन साथी को धोखा दे रहे थे, तो कहीं ना कहीं परेशानी इस मंथ में लव लाइफ में ज़्यादा बढ़ती हुई दिखाई दे रही है। फिर भी ये प्रॉब्लम ज़्यादा तो सेवन्थ ऑफ नवंबर तक है। सेवन्थ नवंबर के बाद में शुक्र राशि परिवर्तन करके जब आपके लग्न पर, आपकी राशि पर आ जाएंगे तो कुछ हद तक ज़्यादा पॉजिटिविटी आएगी रिलेशनशिप के मामलों में। बट लव लाइफ के पॉइंट ऑफ व्यू से मंथ आपके लिए बहुत अच्छा तो नहीं दिखाई पड़ता है। पार्टनर के साथ में मतभेद, मिसअंडरस्टैंडिंग होती हुई दिखाई दे रही है। किसी तीसरे की वजह से भी लव रिलेशनशिप में नुकसान संभव है इस मंथ में। दाम्पत्य जीवन के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो सप्तम भाव के स्वामी बारहवें भाव में है। जीवन साथी के स्वास्थ्य का आपको ध्यान देने की जरूरत है। जीवन साथी को स्वास्थ्य से संबंधित परेशानियां देखने में मिल सकती हैं। जीवन साथी को क्रोध की अधिकता भी आपको देखने में मिलेगी। आपके पार्टनर के नेचर में क्रोध की अभिवृद्धि होने वाली है। उनकी वाणी में कड़वाहट भी इस मंथ में आपको देखने में मिलेगी। तो आपको इस मंथ में अपने जीवन साथी के स्वास्थ्य का, उनके रवैये में बदलाव भी आपको देखने में मिलेगा। तो मैरिड लाइफ के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो आपको अपने जीवन साथी के स्वास्थ्य का ध्यान रखना है और उनके रवैये में थोड़ा सा बदलाव भी आपको देखने में मिलेगा। तो इस बात के लिए भी आपको प्रिपेयर रहने की आवश्यकता है। धन को लेकर के इस मंथ में कोई चिंता नहीं है। धन का आगमन है और धन का व्यय भी होता हुआ दिखाई दे रहा है, बट धन इत्यादि को लेकर के आपको किसी भी तरह की चिंता करने की जरूरत नहीं है। सिक्सटीन्थ ऑफ नवंबर के बाद में स्वास्थ्य का आपको भी अपने ध्यान देना है। पिता के स्वास्थ्य का ध्यान दीजिएगा। आंखों में जलन की शिकायत, हड्डियों में जोड़ों में दर्द की शिकायत आपको देखने में मिल सकती है। इस बात का आपको ध्यान देने की जरूरत है। साथ ही साथ में यदि आपके पिता को हार्ट से संबंधित या कंधों में दर्द इत्यादि से संबंधित परेशानी थी तो जाकर के उनका चेकअप करा दीजिएगा। गुरु षष्ठ भाव में है, किसी भी तरह का रिस्क लेना आपके लिए इस मंथ में बेनिफिशियल दिखाई देता है, क्योंकि मंगल भी नीच राशि में है और बारहवें के स्वामी हैं, तो रिस्क को लेकर के आपके काम बनने वाले हैं। करियर के पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये मंथ ठीक ठाक रहेगा। बहुत ज़्यादा अच्छा बॉस के साथ में रिलेशंस कुछ हद तक खराब हो रहे हैं, जिसकी वजह से ये ठीक ठाक वर्ड आया। नहीं तो अगर फाइनेंशियली आप करियर को देखते हैं तो वो आपका करियर इस मंथ में अच्छा दिखाई देता है। संचित धन और कुछ हद तक यात्रा होने के योग भी इस मंथ में बनते हैं। किसी भी काम की शुरुआत आप इस मंथ में करते हो उसको बीच में मत छोड़िएगा, उसको एंड कर दीजिएगा, नहीं तो आपको आपके भाग्य का साथ कम मात्रा में मिल पाएगा। जो परेशानियां हैं उनके लिए उपाय के तौर पर आप गुरुवार के दिन विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करिए और नित्य ओम नमो भगवते वासुदेवाय इस मंत्र का आपको जाप करना चाहिए। और सूर्य भगवान को जल चढ़ाया करिए, स्पेशली सिक्सटीन ऑफ नवंबर के बाद में सूर्य की आराधना करने की आवश्यकता आपको है। और जो कुछ हद तक दुर्घटना के योग बन रहे हैं इसके लिए आप हनुमान जी की आराधना करिए या राम रक्षा स्तोत्र का पाठ भी कर लेते हैं, तो ये उपाय करना भी आपके लिए अच्छा रहेगा। तो प्रिय दर्शकों, ये था धनु राशि के जातकों के लिए नवंबर 2024 का राशिफल। आशा करता हूं कि धनु राशि के जातक मेरे द्वारा बताए गए इस राशिफल के कार्यक्रम से संतुष्ट होंगे। यदि आप इस कार्यक्रम को देखते हैं और इस कार्यक्रम के माध्यम से आपका कुछ भी लाभ होता है तो आप इस वीडियो को लाइक करें, साथ ही साथ इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि इन फ्यूचर जो भी कंटेंट मेरे द्वारा इस चैनल पर अपलोड किया जाता है उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। यदि इस कार्यक्रम के माध्यम से आपका कुछ भी लाभ होता है तो आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ में शेयर करें ताकि और भी लोगों का लाभ और उसका माध्यम आप सभी दर्शक बने। आज के इस कार्यक्रम में बस इतना ही रखते हैं। नमस्कार।